वेलकम तो माई चानल दिस इस प्यो हैश्टेग वसटाइल आपका अपना चानल और मैं हूँ दोस्त आपकी मोहीनी और आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ अपनी जनमास्टमी की तयारियां क्योंकि कल है जनमास्टमी तो आज ही आपके पास ये वीडियो मैं शेयर क सकते हैं तो सोटी सी जलक मैं बहुत जल्दी सा आपको दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत सारे काम अभी पैढ़ी है तो सबसे पहले बात करते हैं जिस जगर पे आप मंदिर बनाएंगे यहां जहां पे आप अपने भगवान को विराजेंगे चाहिए वो कोई कॉर्णर हो आपका खुद का मंदिर हो या कोई टेबल आप डेकॉरेट करते हैं तो उन पे आप क्या वस्त्र बिचा सकते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपको इन नए कपड़े ही खरीदे आपके पास जो आप साड़ी वगरा पहनते हैं उनको यूज कर सकते हैं ज आप इसे पीस बच जाते हैं तो आप उनको यूज कर सकते हैं और यह बहुत ही सुन्द लगते हैं तो मेरे पास इस तरीके से गोल्डन, ग्रीन, इस तरीके के हैं ब्लाउस पीसे तो मैं इनको ही यूज करके कुछ क्रेट करूंगी और आप इनको भी बैक ड्रॉप के आप इन्हें यूज कर सकते हैं अपनी तीम कि अकॉर्डिन अगर आप को इफ फॉलो करते हैं तो पहली चीज तो यह कि आपको क्या विशहाना है तो आप आराम से उसे कर सकते हैं दूसरी चीज तो जैसा कि लास्ट मैंने यह चोकी ली थी तो मैं इसी चौकी को यूज और थर्ड चीज निसरी चीज तो आप अपने भगवान को आराम सब्सक्राइब है काना जी का जुछा जो कि आने मेरे पास जब से मेरे काना जी है तब से ही है चार साल हो गया है इसका पूरा एक वीडियो जाएगा कि उसमें कैसे कैसे मैंने डेक्रोइड किया है आप देख सकते हैं यह रेड कलर का जूला था जिस पे मैंने और और बेबी पेंग को ग्रीन कलर के फ्लार्स इस तरह के से लगा ली है इससे लुक बिलकुल डिफरेंट हो गे पहले सिर्फ यहां लगा दिया है इन पर लेस लगा दी है पतली वाली और यह बहुत खुबसूरत हो गया यहां पर मैंने लेस लगा दी है आप देख सकते हैं जिसकी वैसे यहां थोड़ा सा गंदा सा हो रहा था तो यहां पर मैंने इसको साफ करके लेस लगा दिया तो इसका पूरा का पूरा लुक चेंज हो गया आप देख सकते हैं तो जरूरी नहीं कि आप हर बार एक नया ही जुला लें और अगर आप कर सकते हैं तो जरूरी एकवाय करगे करते हैं हमारे नेक्स्ट चीज के तरफ जो मैंने अभी रीक्रेट करी है तो सोचा आप लोग के साथ शेयर कर दू जल्दी गल्दी से तो इस तरीके से मैंने बैकड्रॉप बनाया आप देख सकते हैं और जब मैं डेक्रेट करूंगे तब आपको दिखाऊंगी कैसे बनाया है उसके रहे मेरा वीडियो आएगा बहुत जल्द आप देख सकते हैं तो यह मैंने बनाया लकडी से और यहां पर जो वेस्ट लेसिस थी फ्लार से वेस्ट और जो भी चीज आपके पास रखी होती है आप उन्हें यूज करके आराम से इसको बना सकते हैं बहुत ही प्यारा लगता है पिक्चर में लगा दूंगे आप देख लीजेगा आराम से किस तरीके से मैंने बनाई है यह सारी चीजे तो इससे आपको पूरा का पूरा बैक ड्रॉप मिल जाएगा आप इसे आराम से च शर्ट के डब्बे होते हैं बैसिकली जो ट्सराइब काफी अच्छी में होते हैं तो आप उनको यूज कर सकते हैं तो म करते हैं बाग ड्रॉप मैने जो अभी बैक ड्रॉप मिली जो का नाजी के ड्रेस अब बेक अ 2009 मेली अग आर अजए और इसमें सारे कलर से तो अभी मै इस तरीके से बन गया अब इसको कैसे क्रेटिविटी से यूज करेंगे यह तो अभी आपको देखने को मिलेगा मेरे नेक्स वीडियो में याले कि कल जन्मास्तमी पर क्रिशन जी का जन्म होगा व सारी चीजे उसके पार में आपको दिखा देती हूं जिस तरीके आप सभी के दिखन में इस तरह के से तोरं और और इस तरीके सी फूल मला जो हम दिवाली पर डेकॉरेट तो आप क्या कर सकते हैं इनको भी रियूस कर सकते हैं तो बहुत अच्छे से रियूस हो जाती हैं चीजें दूसरी चीज आपको नई खरीदनी पड़ती पैसे बचते हैं तो मैंने इन में जो फ्लावर्स जो यह लीफ वगरा लगाई है न ऐसी एक तोदन थी मेरे पास मैंने इसको तोड़के इस तरीके के फ्लावर्स और उसकी लीफ निकालके उसको यूज किया है जो कि थोड़ी से पुरानी होगे थी खराब सी लगती थी बट मैंने उसके बजाएगा आचा तो अम मैं बता देती हूं क्रिश्ण जी का जन्म और क्रिश्ण जी की पूजा की विधी तो इस तरीके से बेड क्रेट करें थे काना जी की तो यह थी मेरे पास दो हैं तो मैं इसको ही यूज करूंगे तो मैं इसे भी बिल्कुल चेंश नहीं करने वाली तो कुछ चीजे जो मैं बजार से लेक आई थी मार्केट से लेक आई थी तुराब नगर वाला व्लॉग अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक कर दूंगे आप ज़रूर एक बाइ चेक आउट कर लिजेगा आपको उसमें सारी चीजे मिल जाएंगी जो मैं नहीं नहीं जो मैं नहीं थी हैं तो हम इन सारी चीज้ों में से जो भास ठीका ऑचे र सकते हैं हाँ तो पूरी पूरी जातों की तयार कर आते हैं ज़रुरी नहीं हैं लगे चीज़ों मेर्शा रिवू नहीं हूं छीज़ों तो सबसे पहले उटके में घर साफ करने के बाद किशन जी की चौकी जहां पे किशन जी का जन्म स्थान हमें पूरा बनाना है उनको विराजमान कराना है वो डेकुरेट करूंगी और उसके बाद काना जी को हम कोई अन्न का भोग नहीं लगाएंगे इस तरीके से उनको करेंगे उसके बाद फिर दुपैर में उनको वही दूद बगरा दे दिया जाएगा और शाम को जब उनका जन्म होता है उस समय पे खीरे का बहुत स्था महत होता है अगर आपने नहीं पता कि खीरे का क्या महत होता है तो आप जाके किसी भी वीडियो में कर लीजेगा वहां पे आपको मिल जाएंगे बहुत सरके किष्ण जी के जन्म पे खीरे का क्या महत होता है और उसके बाद वहां पे चर्णा मित से उनका स्नान करा जाता है जिसमें दूद दही घी शहर्द गंगा जल ये सारी चीज़े मिली होती है मेवा ये सारी चीज़े चीज़े महत्त करें से बृँप करें सा एक होसे आपको पान जाते हैं ऑच्छा पकवान अच्छा पगवान बनाईये और मेल के विल घ फमरक में पेट अच्छा ना सब्सक्राइबड से तर प्लीज़े रूख के शहत्यret कृश्य जिसमास्ती ऑप स्वार के भी चा माम्रत नए वीडियो नए व्लॉग के साथ कल कर जो जनमास्क मेला व्लॉग है देखना बिल्कुल मत भूलिएगा सो तब तक लिए बाई